Hi guys, this is Sakshi and welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप Bumpit को किस तरह से अपने बालों में लगाकर एक हैवी सा और सुंदर सा puff बना सकते हैं। जिन गर्ल्स के बाल बहुत ही ज़्यादा हल्के होते हैं, थिन होते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि अगर वो puff बनाना चाहती हैं तो वो puff ठीक से बनता नहीं है, तो वो इसको यूज़ कर कर अपना एक हैवी सा puff बना सकती हैं और एक सुंदर सी लुक पा सकती हैं। तो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए कर लेते हैं अपनी वीडियो स्टार्ट। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, जो कि बिल्कुल फ्री है। Now move on to our video.
सबसे पहले आपको अपने सारे हेयर को डीटेंगल कर लेना है, अच्छे से कॉम कर लेना है। उसके बाद आपको अपने सारे हेयर को बैकवर्ड डायरेक्शन में कॉम करना है इस तरह से, ताकि आपके जो सारे के सारे हेयर हैं वो बैकवर्ड चले जाएं। हमें अच्छे से puff बनाना है, जिसके लिए हमें बैकवर्ड डायरेक्शन में कॉम करना ज़रूरी होता है। उसके बाद ही मैंने अपनी आईब्रो की एजिस से अपनी फिंगर ले जाते हुए अपने हेयर का सेक्शन लिया है और इसको भी आपको अच्छे से कॉम करना है ताकि इनमें कोई भी टेंगल्स ना रहे और हमें puff बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। आप किसी भी टाइप का कॉम ले सकते हैं। मैंने यहाँ वाइट ब्रिसल्स वाला लिया है, इससे बाल टूटते कम हैं। आप चाहे तो आप स्मॉल ब्रिसल्स वाला ये वाला कॉम भी ले सकते हैं। टेल कॉम्ब होता है, इससे आपको बालों के सेक्शन निकालने में भी आसानी होती है, आप ये भी ले सकते हैं। अब आप जो भी स्ट्रैंड या फिर लट आप जो भी निकालना चाहते हैं वो पहले ही निकाल लें। Bumpit लगाने के बाद बिल्कुल भी ना निकालें, उससे आपका puff ख़राब हो सकता है। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने पहले ही अपने आगे से सारे के सारे हेयर सेट कर लिए हैं और एक बार फिर से फिनिशिंग के लिए मैंने अपने बालों को कॉम किया है। उसके बाद ये आप देख सकते हैं पीछे से हमारे जो हाफ हेयर थे उनको आगे करके मैंने ये Bumpit यहाँ पर लगा लिया है और तीन चार बार हमें अच्छे से फिक्स करना है ताकि हम, हमारे बालों में से बिल्कुल भी हिले ना। और उसके बाद हमने जो सेक्शन निकाला था हेयर का, उसको इसके ऊपर लाकर ट्विस्ट करके हमें इस तरह से लगा लेना है। इसको हाइड कर लेना है। दोनों साइड से अपने हेयर से Bumpit को हाइड कर लें और किसी भी हेयर पिन की हेल्प से, मैंने यहाँ टिक टैक पिन यूज़ की है, आप कोई भी पिन लगा सकते हैं, बॉबी पिन लगा लें, उससे भी अच्छे से सेट हो जाता है। अपने हेयर को सेट कर लें। ये हमारा सेट हो चुका है। अब मैं आपको दिखाती हूँ आगे से। और अगर आप और भी ज़्यादा थोड़ा पफीनेस चाहते हैं, थोड़ा और ज़्यादा puff चाहते हैं, तो आगे से थोड़े से अपने हेयर को पुल कर लें और ये आएगी इसकी फाइनल लुक। और मैंने थोड़े से अपने हेयर से पिन, जो मैंने टिक टैक पिन लगाई थी, उसको हाइड करने की कोशिश की है। ये आप देख सकते हैं इस तरह से। और जो इसका फ्रंट सेक्शन है वो आएगा कुछ ऐसा। और मैंने ही साथ में दो पिक शेयर कर रही हूँ आपके साथ कि ये पिक में कैसी आएंगी साइड पोर्शन में, तो ये आप देख सकते हैं।
सो गर्ल्स, आपने देखा कि bumpit लगाना और puff बनाना कितना इजी है। ये आपके थिन हेयर्स में भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो आप इजीली इसको बना सकते हैं। और अगर आप मेरी ये वाली मेकअप लुक देखना चाहते हैं तो मेरी पुरानी वीडियो में जाकर इससे पहले वाली में मैंने ये लाइव शूट की थी, तो आप स्टेप बाय स्टेप पूरा का पूरा मेकअप देख सकते हैं। और जाने से पहले अपने जिस सब्सक्राइबर का नाम आज मैं लेने वाली हूँ उनका नाम है युसरा ताहुर। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू युसरा। और आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरी वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। And always take care of yourself. Bye.